हेलो एवरीबॉडी, मैं धर्मेंद्र कुमार आपके अपने चैनल GK देखो by DK में आप सभी का स्वागत है। और आज आपके सामने हम PFMS PORTAL से संबंधित एक समस्या जो हमारे टीचर्स के सामने आ रही है, उस समस्या के समाधान के लिए ये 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 वीडियो लेकर आपके सामने मैं आया हूँ, ताकि हम सबको कोई भी भविष्य में परेशानी ना हो PFMS PORTAL से संबंधित। परेशानी क्या आ रही है ये भी मैं आपको बताऊंगा और उसका पता हमें कैसे लगेगा, इसलिए मैं आपके सामने वीडियो लेकर आया हूं। तो चलिए हम खोलते हैं एक स्कूल के PFMS PORTAL पर जाकर और लॉगिन करते हैं एडमिन की आईडी से। तो चलिए शुरुआत करते हैं इस वीडियो की और चलते हैं, देखते हैं हमारे सामने कौन-कौन सी समस्याएं PFMS PORTAL पर आ रही हैं और वो कैसे दूर होगी और हमें उस समस्या का पता कैसे लगेगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। यहाँ थ्री डॉट पे क्लिक कर लेते हैं, फ़ोन कर लेते हैं डेस्कटॉप साइट पर, और ये देखिए हम आ गए हैं लॉगिन पेज पर। यहाँ हम लॉगिन पेज पर आ गए हैं और मैं एक विद्यालय की आईडी से लॉगिन करूँगा, उसे हम बोलते हैं एडमिन आईडी और एडमिन पासवर्ड से। आपको दिखाई दे रहा है यहाँ मैं उस विद्यालय की आईडी भर देता हूँ। यहाँ गैप दिया मैंने और यहाँ हम विद्यालय की उसकी आईडी लिख रहे हैं। ठीक है, ये मैंने आईडी भर दी विद्यालय की। अब यहाँ लूँगा मैं पासवर्ड। यहाँ मैं पासवर्ड डाल रहा हूँ और पहले की तरह हम यहाँ इस पट्टी पर, नीली वाली पट्टी पर हम लॉगिन पर क्लिक नहीं करेंगे। हमें अपने फ़ोन के कीपैड पर एक एरो का बटन दिखाई देता है, इसको बोलते हैं एंटर बटन। इस पर क्लिक करेंगे और हम पहुंच जाएंगे PFMS PORTAL के टैब पेज पर। यहाँ हमें जितनी भी टैब है वो सब टैब दिखाई दे रही हैं। ये देखिए यहाँ सब टैब दिखाई दे रही है हमें। तो हमें कहाँ जाना है ये देख लीजिए, हमें जाना है बैंक वाली टैब पर। इस पर क्लिक करने के बाद नीचे हमारी ये इतनी सारी टैब खुल गई हैं। देखें यहाँ इतनी सारी टैब खुलकर आ गई हैं। तो हमें कहाँ जाना है, उस समस्या का पता हम कैसे लगाएंगे कि वो समस्या हमारे विद्यालय में है, यानी हमारे विद्यालय से संबंधित जो अकाउंट हमें हमारे विभाग ने ओपन करके दिया है कि आपका अकाउंट नंबर ये है और आपका बैंक ये है। ठीक है, तो हम चलते हैं अकाउंट एक्टिवेशन पर, यहाँ यहाँ क्लिक करेंगे हम, ठीक है। तो हम कुछ इस तरह पेज पर पहुंच जाएंगे। यहाँ देखिए, हम पहले स्कीम सेलेक्ट कर लेंगे यहाँ से, ठीक। ऊपर कुछ पट्टी दिखाई दी, यहाँ हमें लिखनी है यूके 207 जो हमारी स्कीम है। फिर इसको हम यहाँ सेलेक्ट कर सर्च कर लेंगे और कुछ इस प्रकार से हमारे सामने ये ऐसे आ जाएगा, जहाँ लिखा हुआ है समग्र शिक्षा और ये कुछ नंबर लिखा हुआ है, बहुत सारा बड़ा नंबर है और यहाँ हमारी स्कीम का नाम भी है। इसको टच कर देंगे, ये हमारे यहाँ आ गई है, ठीक है। अब यहाँ अकाउंट नंबर है, इसे लिखने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, यहाँ सर्च बटन पर क्लिक कर देंगे। यहाँ देखिए सर्च बटन है, इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ देखिए हमारे सामने खुलकर आ गए हैं कुछ इस प्रकार से, यहाँ सब खुलकर आ गए हैं, ठीक है। ये दो लाइन हमारे सामने खुलकर आ गई हैं, ठीक है। यहाँ देख लीजिए आप, मैं बात कर रहा हूँ इसकी बैंक ब्रांच आईएफएस कोड। बस यही ध्यान देना है आपको कि बैंक ब्रांच आईएफएस कोड यहाँ उस बैंक का होना चाहिए जिस बैंक में आपका खाता ट्रांसफ़र किया गया है विभाग के द्वारा। अब यहाँ किसका बैंक का नाम लिखा हुआ है और किसका आईएफएस कोड है, आप आसानी से पढ़ सकते हैं। पीएनबी देहरादून विधानसभा और यहाँ आईएफएस कोड भी उसी का लिखा हुआ है। ये हमारे कुछ स्कूल्स के PFMS PORTAL में एक प्रॉब्लम है और ये प्रॉब्लम इतनी बड़ी है, जब तक यहाँ उस बैंक का आईएफएस कोड और उस बैंक का नाम नहीं आएगा लिखा हुआ जिस बैंक में आपका खाता सरकार द्वारा ट्रांसफ़र किया गया है, तब तक अपने एसएनए अकाउंट यानी एसएमसी के एसएनए अकाउंट से आप एक भी पैसा किसी को ट्रांसफ़र नहीं कर सकते। ट्रांसफ़र हो सकता है अगर आप अपनी PPA लेकर देहरादून इसी बैंक में जाएं तो आपके खाते से पैसा ट्रांसफ़र हो जाएगा, जिसे भी चाहें आप ट्रांसफ़र कर सकते हैं। लेकिन हर किसी के बस की बात नहीं है देहरादून इसी बैंक में जाने का। हर कोई अफोर्ड नहीं कर सकता है कि वो बार बार अपनी PPA को लेकर देहरादून विधानसभा वाले बैंक में जाएगा, क्योंकि आपके पोर्टल पर आपके अकाउंट में इसी बैंक का नाम लिखा आ रहा है और इसी बैंक का आईएफएस कोड लिखा आ रहा है, जबकि यहाँ किसका आना चाहिए, मैंने साइड में दिखा रखा है आपके, यहाँ देख रही साइड में, यहाँ जिस बैंक में आपका खाता ट्रांसफ़र किया गया है भले वो मंगलोर टाउन में किया गया है तो वहाँ मंगलोर टाउन के बैंक का नाम और उसका आईएफएस कोड होना चाहिए। यदि आपका खाता लहबोली बैंक, लहबोली पीएनबी बैंक में किया गया है तो यहाँ उसी का नाम लिखा होना चाहिए और उसी का आईएफएस कोड भी लिखा होना चाहिए। जबकि हमारे कुछ स्कूल के PFMS portal पर जब हम लॉगिन करते हैं और बैंक डिटेल देखते हैं, हमारा बैंक का एक्टिवेशन करते हैं, हम अपने बैंक के स्टेटस को एक्टिवेट करते हैं, तब हमें पता लगेगा। यहाँ जब आप खोल कर देखोगे कि बैंक ब्रांच आईएफएस कोड के नीचे किस बैंक का नाम और किस बैंक का आईएफएस कोड लिखा हुआ है। सभी अपने PFMS portal खोल कर देखिए और अपना जब आप बैंक का एक्टिवेशन करेंगे तब आपको पता लगेगा कि जिस बैंक में आपका खाता ट्रांसफर किया गया है विभाग के द्वारा, यहाँ उस बैंक का आईएफएस कोड है या नहीं है। यदि नहीं है तो इसका समाधान हमारे जिला शिक्षा अधिकारी के ऑफिस या फिर कह लीजिए जिला परियोजना अधिकारी के ऑफिस में होगा, अन्यथा नहीं होने वाला है। तो सभी अपने अपने PFMS portal खोल कर देख लीजिए। जब आप एक्टिवेट करेंगे अपने बैंक अकाउंट को तो आपको यहाँ स्पष्ट दिखाई दे जाएगा कि आपके बैंक का खाता, आपका बैंक खाता किस बैंक में ट्रांसफर किया गया है, क्या यहाँ उस बैंक का एफएस कोड और उसका नाम लिखा हुआ है या नहीं है। यदि लिखा हुआ है उसी बैंक का नाम और एफएस कोड तो आपको किसी भी समस्या का सामना नहीं करना पड़ेगा। यदि यहाँ आ गया पीएनबी देहरादून विधानसभा का नाम और उसका एफएस कोड तो आपको परेशानी खड़ी हो जाएगी। आप एसएमसी के एसएनए अकाउंट से एक भी पैसा किसी को ट्रांसफर नहीं कर सकते। तो इसका समाधान आप जितनी जल्द से जल्द हो सके परियोजना कार्यालय में संपर्क करके जो भी वहाँ पीएफएमएस के कार्य को देख रहा है, अपने सूत्रों से पता लगाइए कौन देख रहा है इस काम को, और उससे संपर्क साधिए और अपनी इस प्रॉब्लम को, समस्या का समाधान निकालने का प्रयास कीजिए, वरना आपका गणवेश का पेमेंट, किसी भी प्रकार के पेमेंट को आप नहीं कर पाएंगे। आपकी PPA उस बैंक के सिस्टम में शो नहीं होगी अगर यहाँ उसी बैंक का एफएस कोड नहीं है तो। ठीक है, तो ये एक समस्या थी हमारे PFMS portal में। ये कुछ स्कूलों के सामने समस्या आ रही है। मैं गलती अगर नहीं करता हूं तो कम से कम पाँच परसेंट स्कूल के सामने समस्या आ रही है। तो इसका भी समाधान आप कर लें और पहले लॉगिन करके देख लें, अपने बैंक एक्टिवेशन को कर कर देख लें दोबारा से फिर कि यहाँ किस बैंक का एफ कोड लिखा हुआ है। यदि आपके उसी बैंक का है जहाँ आपका खाता ट्रांसफ़र किया गया है तो आपकी समस्या खत्म, कोई दिक्कत नहीं आएगी, आपका पेमेंट फटाफट होगा। फटाफट PPA जमा करिए और पेमेंट होता रहेगा, कोई दिक्कत नहीं आएगी। यदि यहाँ पीएनबी देहरादून विधानसभा का नाम और उसका एफ कोड लिखा हुआ है तो आपको इसे सही कराना पड़ेगा, वरना भविष्य में आपका बहुत सी कठिनाइयों का सामना करना पड़ेगा। बार बार आपको देहरादून जाना पड़ेगा, इसी बैंक में अपनी PPA जमा करनी पड़ेगी। तो आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में। कोई समस्या आती है तो मैं आपके सामने एक और वीडियो लेकर आऊँगा। धन्यवाद, जय हिंद।